गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी को राधा अष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएँ। श्री राधा रानी आप सबके जीवन में बहुत सारी खुशियाँ लाए, आपको स्वस्थ रखे और आपकी सारी मनोकामनाएँ पूरी हों। तो सुबह सुबह का वक्त है और एक तरफ मैं भोग बना रही हूँ उनके लिए और दूसरी तरफ यहाँ जद्दोजहद चल रही है कुछ भोग के बर्तन निकालने के लिए। मेरे पास कुछ पीतल के बर्तन हैं तो उनको निकाल रही हूँ, लेकिन कहाँ रखे हैं मुझे कुछ नहीं पता है। फाइनली कुछ कुछ बर्तन मैंने निकाले और कुछ बर्तन हाथ में आए, मतलब कि जो निकालना चाहती थी वो तो नहीं मिला, लेकिन हाँ कुछ और मिल गया। तो मैंने सोचा चलो ये भी निकाल लेती हूँ। ये कांसे का बर्तन है, तो कांसा काफ़ी अच्छा होता है और ये मेरी शादी के बर्तन हैं जो कि काफ़ी टाइम से रखे हुए हैं। काफ़ी सारे बर्तन हैं मेरे पास पीतल के, लेकिन वही है ना कि काफ़ी पीछे के साइड में रखे रहते हैं और वो मेरा हाथ नहीं आता है, जिस कारण से रखे ही रहते हैं। तो फाइनली ये निकले तो मैंने इनको निकाल लिया और इनको वॉश किया मैंने अच्छे से और ये सभी मैंने चमका दिए पीताम्बरी से फटाफट से, और चमकने के बाद में बिल्कुल नए जैसे बर्तन लग रहे हैं, क्योंकि नए ही थे लेकिन कभी इस्तेमाल नहीं किए, इसलिए गंदे हो गए थे। तो राधा रानी जी का भोग मैं बना रही हूँ दही अरबी, उनकी फेवरेट है दही अरबी, और मैं व्रत वाली बना रही हूँ। तो इसमें मैं एक तो लहसुन प्याज भी नहीं डाला है और दूसरा हल्दी और मिर्च भी नहीं डाली है। तो इसको मैं बहुत ही डिफरेंट तरीके से बना रही हूँ, लेकिन इतनी टेस्टी बनी थी। इसकी रेसिपी कभी शेयर करूँगी मैं आपके साथ में ज़रूर, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसके अंदर मैंने फ्राई की हुई अरबी जो है उनको मैंने डाल दिया है। दही अरबी मेरी तैयार हो गई है और भोग भी मैं ऑलमोस्ट बना चुकी हूँ। तो आज मेरे पास जैसे राधा जी का विग्रह तो नहीं है, लेकिन मैं अपने ठाकुर जी को ही राधा रानी यानी कि सखी रूप में तैयार करती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से लग रहे हैं मेरी राधा रानी या फिर मेरे ठाकुर जी। उनको मैंने कंगन पहनाए हैं, बिंदी लगाई है, हार पहनाया है और चुनरी लगाई है। और जो नए बर्तन निकाले थे उसमें मैं ठाकुर जी को और गणेश जी को भोग लगा देती हूँ तब तक। ये देखिए कुछ और बर्तन निकाले थे मैंने, ये कुछ मेरे बर्तन जो कि डिस्कार्डेड थे उनको भी मैंने निकाल लिया है। उनको किसी दिन टाइम लगेगा तो इनको मैं दे कर के आऊँगी, क्योंकि ये सारे बर्तन जो भी होते हैं ये चले जाते हैं। तो बहुत सारे हैं, इस करके मैं DIY नहीं करूँगी। अगर एक आध बर्तन होता तो मैं इनका DIY करने की कुछ सोचती। तो ये देखिए ग्लासेस जो है ना, काफ़ी सारे ग्लास हैं, ये लगभग 12-14 ग्लास हैं। कुछ तो रंग बिरंगे हैं, यानी कि मतलब कुछ सेट में नहीं है, और कुछ जो है वो मैग्नेट वाले हैं, यानी कि इसके अंदर प्योर स्टील नहीं था, जिसकी वजह से मैं चेंज कर रही हूँ। ये कुकर वगैरह, ये बर्तन तो मतलब होता है ना घर में। और साथ ही साथ एक ये पीतल की बाल्टी भी निकाली है मैंने, जो कि मेरी शादी की बाल्टी है, काफ़ी सालों से रखी हुई थी। फाइनली आज ये मैंने निकाल ही ली। और देखिए अंदर से कितनी वो हो गई है ना, इसके अंदर जंग जैसी लगी है, मतलब अभी वो साफ़ हो जाएगी क्योंकि साफ़ नहीं, यूज़ नहीं की है ना, तो इस करके तो पहले इन सारे बर्तनों को भर के रख देती हूँ और बाल्टी को भी वॉश करूँगी। और ये इधर मेरा बन गया है भोग। मैंने बनाई है सूखी अरबी, खीर, दही अरबी, रायता और मैंने पराठे बनाए हैं छोटी छोटी सी परोठी बनाई हैं। मैंने पूड़ी नहीं बनाई है क्योंकि पूड़ी बहुत कम खाई जाती हैं और मुझे लगता है कि राधा रानी जी भी बहुत शौक़ से खाएंगी, आज का भोग उनको भी पसंद आएगा। तो मेरे राधा कृष्णा जी को पहले बारी बारी से सबने भोग लगाया और माथा टेका। मैंने कान्हा जी को बाल रूप में अपने घर में स्थापित किया है, इस कारण मैं सुबह को हमेशा पहले दूध का भोग लगाती हूँ और उसके बाद ही कुछ और चीज़ का भोग लगाती हूँ। तो सुबह मैं पहले दूध का भोग लगाया।
सरकार की जय, बोलो बरसाने वाली की जय, बोलो लाडली सरकार की जय।
श्री राधा जी को भोग लगाने के बाद में हम सबने भी लंच कर लिया।
पूजा के बाद में सबने भोग लगा करके माथा टेक लिया और सबने ब्रेकफास्ट भी कर लिया, ब्रंच कर लिया। मेरा साड़ी पहनने का मन था, लेकिन अकेले जब सब कुछ हैंडल करना होता है ना, फिर साड़ी पहन करके काम नहीं होता है, इसकी वजह से मैंने साड़ी नहीं पहनी। और राधा जी का जो राधा अष्टमी जिस तरीके से मनाई जाती है, जिस तरीके से मैं मनाती हूँ वो आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। जैसे कि हम जन्माष्टमी को मनाते हैं और उसमें रात को 12 बजे हम व्रत खोलते हैं। तो मैं तो फलार का व्रत रखती हूँ, मैं पक्का खाना नहीं खाती हूँ जन्माष्टमी वाले दिन। तो जो भी हम भोग बनाते हैं ना, जो पाग जो बनाते हैं या चरणामृत वगैरह बनाते हैं या फल जो होते हैं, मैं सिर्फ उसी से भो मतलब जो व्रत होता है वो खोलती हूँ। लेकिन उसमें क्या होता है, रात के 12 बजे के बाद में हम खोलते हैं। राधा रानी के व्रत में आ, क्या होता है, दिन के 12 बजे उनकी पूजा की जाती है, भोग लगाया जाता है। पूजा तो आप सवेरे भी कर देते हो, लेकिन दिन में 12 बजे उनका जो भी आप पूजा करते हो, भोग लगाते हो, उसके बाद में आप व्रत खोल सकते हो। तो मैं क्या करती हूँ, 12 बजे तक दिन में भोग मतलब उनका लगाने के पहले कुछ भी नहीं खाती हूँ और उनको भोग लगाने के बाद में फिर मैं अपना लंच कर लेती हूँ। इसमें मैं लंच कर लेती हूँ, अन्न का जो भी भोग मैं उनको लगाती हूँ वही खाना हम लोग भी खाते हैं। हाँ, लहसुन प्याज वगैरह उसमें नहीं डालते हैं। जो भी मेरे फ्रेंड जन्माष्टमी सेलिब्रेट करते हैं वो राधा अष्टमी भी ज़रूर सेलिब्रेट करें। राधा रानी की कृपा आप सबके घर पर खूब सारी बरसे, ऐसी मेरी राधा रानी से प्रार्थना है। अभी ये खीर का प्रसाद लेकर के बैठी थी, आप सब भी ले लो, भोग है सबसे पहले आप सबके लिए, और राधा रानी आप सभी की मनोकामना पूरी करे। और मैं तैयार होके बैठी हूँ, किचन के काम से फ्री होकर के अभी तैयार होकर के बैठी हूँ। मैं जा रही हूँ, कपड़े निकाल करके रखे हुए हैं कहीं काम से, अगर वो काम हो जाएगा फिर आपके साथ में आकर के शेयर करूँ। मैं हो गई हूँ रेडी और अभी होकर के आती हूँ। आप लोग तब तक इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।
तो मैं कहाँ गई थी अब बता देती हूँ, क्योंकि काम हो गया है। जितने भी मैंने पुराने या टूटे फूटे या डिस्कार्ड करने वाले बर्तन निकाले थे, आप सबके साथ में शेयर किया था, वो सब सेल हो जाते हैं। और आप किसी भी जहाँ पर भी यूटेंसिल मिलते हैं ना, तो वहाँ पर ये पुराने बर्तन ले लेते हैं, तो वो प्राइस वाइज होता है। तो मैंने सोचा कि आज निकाले हैं तो इसको आज ही मैं निकाल देती हूँ, वरना वो भर कर के रखा रहेगा ना तो फिर उसका नंबर नहीं आता है। तो मेरी एक आदत है, जो कल करे सो आज कर, आज करे सो अभी, तो वही मैं करती हूँ। तो फाइनली मैंने इसी टाइम फ्री हुई थी और मैं अभी हो कर के आई हूँ। और मैंने Shopping करी है कुछ नए बर्तनों की, और वो भी मंदिर के लिए। तो क्या-क्या Shopping करी है चलिए आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले मैंने लिया है एक ये स्टील, स्टेनलेस स्टील की मैंने ली है इस तरह की एक बाल्टी दूध की, छोटी सी है, इसके ऊपर इस तरीके की डिज़ाइनिंग हो रखी है। और ये, ये ली है मैंने छोटी सी इसलिए जिससे कि इसमें जैसे घी वगैरह रख सकते हैं घर का बना हुआ, या फिर इसके अंदर हम जैसे मंदिर वगैरह जाते हैं तो भगवान जी के लिए शिवालय जाती हूँ तो फिर वहाँ पर जल चढ़ाने के लिए गंगा जल वगैरह मिक्स करके लेके जाते हैं ना, तो उसमें एक ये लेकर के आई हूँ। मैं अपने बर्तन लेकर के गई थी पूजा के, ये वाला ग्लास और ये वाली कटोरी कि मतलब शायद अगर इसके मैचिंग कुछ मिल जाए तो मैं ले आऊँ, लेकिन ये मैंने कहीं और से लिए थे और अभी मैं कहीं और गई तो ये तो कुछ नहीं मिला। तो जब कभी मिलेगा तो इसमें का सेट बनाऊंगी। फ़िलहाल मैं लेकर के आई हूँ ये पीतल की कटोरी भगवान जी के भोग के लिए। तो ये देखिए बिल्कुल मिरर फिनिश है, इस तरीके से Brass की है ये। और ये मैं लेके आई हूँ छः, इस तरीके से देखिए, एक दो, क्योंकि जब पूजा वगैरह करते हैं ना भोग के लिए फिर कटोरियाँ चाहिए होती है, फिर इधर उधर ढूंढना पड़ता है। तो आ, ये चार और एक ये पाँच और एक ये छः, तो छः कटोरियाँ लेके आई हूँ। और इसके अलावा दो गड़वी तो मैंने निकाल ली थी। मुझे ना भोग का थाल नहीं मिल रहा है, मुझे भोग का थाल मेरे पास है, काफ़ी सारे पीतल के बर्तन हैं इनफैक्ट, लेकिन वो मिल नहीं रहे क्योंकि काफ़ी पीछे के साइड में है, वहाँ पर मेरा हाथ भी नहीं जाता है और पता नहीं कब निकलेगा। और तो मैं फ़िलहाल ये दो और छोटे से पूजा के लोटे लेकर के आई हूँ, गड़बी, ये भी पीतल की है, मंदिर में रखा है या जल वगैरह चढ़ाना है तो अच्छा लगता है इस तरीके से। मैंने ये चीज़ नहीं चेक करी, ये इसमें थोड़ा सा गड्ढा सा हो रखा है, ये मैं कभी जाऊंगी तो इसको चेंज कर दूंगी। ये दोनों एक जैसे लेकर के आई हूँ, देखने में बहुत सुंदर है।
है ना, अच्छे लगते हैं ऐसे छोटे छोटे, क्योंकि बड़े बड़े तो हैं मेरे पास, छोटे छोटे नहीं हैं। कांसा यानी कि ब्रॉन्ज जो होता है उसके हेल्थ बेनिफिट काफ़ी हैं, तो कांसे के बर्तन हो सके तो आप परचेज़ करके रखिए। मेरे पास काफ़ी सारे हैं। एक बड़ी पूजा की थाली जो कि मैं आ, मंदिर के बराबर में रखती हूँ छोटा मोटा सामान रखने के लिए। उसके अलावा कांसा के कुछ और बर्तन हैं। आज भी एक मैंने कांसा की इतनी छोटी उर्ली टाइप की है वो वो निकाली है, और एक ये ले करके आई हूँ मैं कांसा की। कांसा की आ, ये देखिए पीछे से इस तरीके से है, ब्लैकिश टोन में होता है। अभी तो फिनिशिंग वाले भी चल पड़े हैं, लेकिन मुझे यही वाला मिला तो मैंने ये ले लिया है। काफ़ी भारी होता है ये और देखने में काफ़ी सुंदर है। छोटी सी उर्ली टाइप की हो गई है। इसको एज अ उर्ली भी यूज़ कर सकते हैं या भगवान जी के भोग के लिए जैसे कि मिठाई वगैरह होती है ना, वो भी सर्व करने के लिए काम में ले सकते हैं। तो ये लेकर के आई हूँ। कहीं जाऊँ कुछ Shopping करूँ और कॉफ़ी मग ना लूँ तो मेरी ना Shopping जो है वो अधूरी सी रहती है। तो ये मैं मग लेकर के आई हूँ, कॉफ़ी मग, वाइट और ग्रे के कॉम्बिनेशन में है, ये दो लेकर के आई हूँ। ये है वन नाइन्टी नाइन इस पर प्राइस था। ये क्ले क्राफ्ट के हैं और उन्होंने वन सेवेंटी का एक दिया है। तो इस तरीके से मुझे पसीना बहुत आ रहा है तो उसको इग्नोर कीजिएगा। तो बस ये छोटी सी Shopping करके लाई हूँ। और जो मेरे पुराने वाले बर्तन थे वो भी सेल हो गए। आई थिंक चार पाँच सौ रुपये के कुछ सेल हुए थे और इसमें मेरे हालांकि और पैसे पड़े थे, लेकिन चलो Shopping हो गई मेरी। तो दोस्तों बस आज का वीडियो इतना ही रख रही हूँ। अभी पूजा करनी है। अन्वेषा की तबीयत ठीक नहीं है, उसको फीवर आ रहा है पिछले दो दिन से, तो उसके पास भी थोड़ा सा टाइम देना होता है। तो बस जल्दी मिलूंगी अच्छे से वीडियो में आपके साथ में। और अब फेस्टिवल आ रहे हैं ना, तो DIY वीडियो आपके साथ में शेयर करूंगी, जल्दी से जल्दी कोशिश करूंगी। तब तक के लिए BE Happy Be Active, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.